दोस्तो क्रिकेट जगर में ऐसे बहुत से खिलारी है जिन्होंने करी मेनर के बाद एक बड़ी मुकाम हासिल की है ऐसे ही एक चेहरा है क्रिस गेल का वेस्टेंडिज का सबसे पोपुलर खिलारी और सिक्स मेसिन क्रिस गेल का जन्ग 21 सेप्टेमबर 1979 को किंग्स्टन जमाइका में हुआ था हम किसी का चेहरा देखके उसकी खुसी का अंदाजा तो लगा देते हैं लेकिन उसके पिछे की मेनर और डेडिकेशन की तरफ हमारा ध्यार नहीं आता है क्रिस गेल भी एक हस्ता मुस्कुरता चेहरा है लेकिन बहुत ही कौन लोग को पता है कि क्रिस गेल ने अपने लाइब में बहुत ही बुरे दिन देखे हैं क्रिस गयल और उनका परिबार एक जोपड़ी में रहते थे वो अपनी एजुकेशन भी पूरी नहीं कर पाए क्योंकि उनके पिताजी के पास फीज भनने के लिए भी पैसा नहीं था गयल अपना और अपनी परिबार का पेश पालने के लिए जगा जगा कच्रा और प्लास्टिक के बतल उठाया करते थे गयल ने अपना एक इंटर्विव में भी बताया कि उन्हें चोरी भी करने पड़ती थी जब उनके पास खाने के लिए भी कुछ नहीं था उस समय सायत क्रीस गयल भी नहीं जानते होंगे कि किस्मत उन पे इस गदर महरवान होगी कि वो एक दिन दुनिया के अमी खिलारों में से एक होंगे गयल का क्रिकेट की सुरुवाद लुकास क्रिकेट क्लब से हुआ था जब वो 19 साल का थे तोब उन्होंने फास क्रिकेट में डेबियू किया था वो 1999 में पहला ओर्याई में इंडिया के खिलाब खिला और पहला T20 2006 में नीजुनार के खिलाब खिला शुरुवाद में उनका कोफमेस इतना अच्छा नहीं था लेकिन यों खुद को बेटर किये और बहुत सारे रेकर बना दिये और इस तरह वो टीम में अपनी जगे पक्की कर ली थी और उसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुर कर नहीं देखा क्रिस गेल पहले ऐसे खिलारी है जिन्होंने अपने पहले मेच की पहले बॉल पर सिक्स मरा है और इस बधरे बाद ने टेस्ट मेच में भी दो बार ट्रिपल सेंचुरी का रेकर अपने नाम किया है T20 इतियास की पहली सेंचुरी भी गेल की द्वाला ही लगाई गई थी गेल सन 2007 से 2010 तक वेस्टेंडिस टीम की कप्तान भी रह चुके हैं एक गरीब परिबर में जनम लेने के बाद भी गेल ने एक ऐसी मुकाम को हासिल कर लिये हैं जहां तक महतने के लिए लोग सपना देखते हैं इस हस्ते मुस्कुराते चेहरा सिक्स मसिन का सिर्फ इंडिया में ही नहीं पूरे दुनिया में भेन बेस बहुत ही तगड़ा है गेले बहुत अच्छे खिलारी होने के साथ एक बहुत अच्छे इंसान भी है दोस्तो इस वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएए और लाइक सस्क्राइब और सेयर करना ना भूए